मोधी जी आपको News18 Network को यो exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपने punishing schedule से हमारे लिए समय निकाला इस interview को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे कुछ big picture questions पूछेंगे शुरुआत में हमारे सेंग हमारे दो colleagues जुड़े हुए हैं एक महराष्टा के anchor हैं दूसरे हमारे करनाटका के editor हैं ये दो states अहम हैं इस चुनाव में तो हमने सोजा कि थोड़े सवाल वो भी आप से करेंगे अब शुरू करते हैं पहला सवाल सब्सक्राइब आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मुझे अच्छा लगा कि आपने अपने साथ करनाटका और महराष्टा को भी जोर दिया है तो एक पकार से आपने मेरी मदद की है वरना तीनों को अलग अलग इंटरू देता तो शायद मुझे और ज् सब्सक्राइब आपका नेट्वर्केटिंग केस अब यह तो सारा खेल मिडिया थे लोकों का होता है किस समय किस परकार से अनालिशिश करना तो मैं इतना कहूंगा मैं को यह कि मैं कोई चुनाओ के समय काम करने वाली सरकार नहीं चलाता हूं। आप मेरा दस साल का रेकॉर्ड देखेंगे। तो एवरेज फ्राइडे, सेटरेडे, संडे, मैं हिंदुस्तान के किसे किसी कौने में गया हूं। जनता के बीच में रहा हूं। और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है। कि जादा से जादा लोगों के बीच जाएं। जाकर के एक प्रकार से प्रोशिक्ष्यों का काम होना चाहिए। संबाध होना चाहिए। विचार विवर्स होना चाहिए। तो मैं एक गाजनितिक खेत्र के कारकरता के नहाते हूं। चुनाओ या नहों। मैं इसे अपना हो और इसलिए में जाता हूँ जहां तक यह दो फेस का सवाल है मैंने ऐसा जर्शाबर्थन बहुत कम चुनाव में देखा है जो मैं इस बार देख रहा हूँ एक प्रकार से चुनाव जनता जनारदन लट रही है सुषासन के लिए लड़ रही है अपने सपनों को साकार करने के लिए लड़ रही है ऐसा मुझे लगता है साइद मैं तो साइद एक निमित हूँ इस बार मेरा ज़्यादा उत्सा है लोगों के बीद जाने का हूँ पहले के तोलना में थाइज में ज़्यादा बार जाना भी चाहता हूँ इसलिए कि जो जन्ता जनारदन इतने उमां को उट्षा के साथ इतनी बड़ी जिम्मेदबारी उठा ली हो तो उट जन्ता जनारदन को जाकर के उनको प्रणाम करना नमन करना उनको आशिरवाद लेना यह मुझे अपना करता भी लगता है और मैं देखता था जो फरस्ट राउन हुआ तो मैंने किसी दोस्तों को कहा था कि पहले राउन में यह हमारे खिलाब जो बोलों मोर्चा लगा रहे बैटरें की को descáis कर रहे हैं पहले राउन वह पच्थ हो गए और कल मैंने देगा दूसरे राउब में ये द्वस्त हो चुके जै यानि पहले लोगों ने पस्त कर दिया अब द्वस्त कर दिया मोधी जब कैम्पेंग की आपने शुरुवात की थी तो बड़े हाई नोट पे ये कैम्पेंग की शुरुवात हुई थी आपने कहा आपने अपने सरकार के पूरे काम का परिचे दिया आपने डिवेलप्मेंट एजेंडा को लेकर आगे बढ़े एकॉनिमी पर आपने जो है बहुत प्रकाश डाला और इसके उपर बहुत काम हुआ भी है अभी इधर इधर एक दो चरल के बाद आते आते आपने जो है राजस्थान में एक रैली में एक कॉंग्रिस के मैनिफेस्टो पर एक डारेक पर टाक किया आपने ये तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि ये वेल्ट डिस्ट्रिब्यूट करना चाहते है ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है किसके पास कितना पैसा है किसके पास कितना सोना है सिल्वर है चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बाट देना चाहते है क्या ये थ्रेक्ट इतना रियल है क्या आपको ऐसा दिखता है मुझे रखता है शायद आपकी टीम ने मेरा पूरा केम्पेंड को ट्रेक नहीं किया है यह शायद विकास की बहुत सी बातें असे हैं जिसको शायद टी आर्पी के हिसाब से बैठता नहीं होगा लेकिन आप में देखा होगा कि मेरा पूरा एरिक्षन केम्पेंड दो चीजों पर केंद्रित है एक हमने समाज कल्यान को लिए लोग कल्यान के लिए क्या काम किये और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में ये सरकार में वो ये हैं कि लास्ट माइल डिलिवरी ये हमारी विशेस्ता है कुछ लोगों के लिए चार करोड़ घर बनाए मैं इतना लोगों को कहता हूँ कि आप इस तुनाव पेतार में जाएं तो मेरी मदद करें कि जुसके घर बनाना भी छूट गया हूँ हर गाउ में इतनो निकलेंगे उनकी सुची में भेजो ताकि जैसे ही मेरा तीसरा टम शुरू होंगा मैं इस खाम को आगे बनाना चाहता हूँ तीन करोड घर और मैं बनाना चाहता हूँ अब आईश्वान भारत योजना दुनिया की सबसे बड़ी हैं हेल्थ इंशॉरंस और हेल्थ एशॉरंस की स्कीम है यह पच्पन करोड लोगों को इलाज का भरोसा कि अब आपको मोदी हैं मोदी की सरकार है पांच लाग रुपर तक का खर्च होगा संभाल लेंगे इस बार हमने मैने फ़स्ट में कहा है कि किसी भी बर्ग का किसी भी समाज का किसी भी बैक्ग्राउंड का व्यक्ति कौन हो जिस भी परिवार में सत्तर से उपर के आउपके जो भी व्यक्ति होंगे पूरुस्त्री सब उन सब को हम ये पांच लाग रुपर तक मोदी लाज की सुभी देंगे इस पर हमने मैने फ़स्ट में ये भी कहा है कि जो आशा वरकर हैं आंगनवारी वरकर हैं उनको हम इसका बेनिफिट देंगे ट्रांस जेंडर जितने भी हैं किसी भी आई कि क्यों नखो हम उनको बेनिफिट देंगे तो ये बात हम लोगों को बताते हैं अब आप देखिए जी हमारे देश में बैंकों कर आश्टेकार हुआ जो मिलकर जब तक अने के खेल चल रहे हैं पहले कर चुके हैं जी सारी बैंके प्राइवेट थे लूट लिया रातो रात गरीबों के नाम पर लूटा रहा है लेकिन हमारे देश की बैंके खस्ता हार हो गई आधे से अधिक आबादी ऐसी थी गरीबों के नाम बैंक तो लिया लेकि बैंक खाता नहीं किया यह मोदी ने आकर के 52 करोड बैंक के खाते खोडे और उसका सबसे बड़ा मैंने फाइदा होता है खाते खोल करके आँकड़ा नहीं किया मैंने जंधन, आधार और मुबाईल इस ट्रिनिटी को लेकर के डारेक्ट बैनिफिट ट्रांसफर 36 लाग करोड रुपिये यह आकड़ा बहुत बड़ा होता है 36 लाग करोड रुपिये डारेक्ट बैनिफिट ट्रांसफर लोगों के खाते में गई है अगर मैंने बैंक खाते ना खुले होते तो इनका बड़ा फाइनांसल इंक्रूजन इस दुनिया में पुरी दुनिया में एक साल में जितने अकांट खुलते होंगे उससे ज्यादा का हुमारे देश में हुआ है जल जीवन मेशन हमारे देश में जी 3-4 परसंद घरों में भी घर में नल से जलाता था वो भी जाता था अर्बन लोकालिटी में है आज 14 करोड ग्रामेर परिवारों को नल से जल पहुचा है अब यह सारे का हमें 25 करोड लोग गरीबी से बार ऐसे ही नहीं है जी हमने उनको इतना ससक्त बनाए और मेरी स्ट्राटेजी यही है कि हम को परास्त करें और जब गरीब अपने महनत से गरीवी को परास्त करता है इस के बाद उसको गरीबी में वापिस नहीं जाना यह संकर्प बन जाता है और वो देश की शक्ती बन जाता है आज हमें फाइदा है 25 क्रोन लोग गरीबी से बहार आए बहुत बड़ा एचिमेंट है जी दुनिया इसकी तारीब कर रहे है जी और यह एक मोडेल बनेगा यह जो डेवलपिंग कंट्री जाम के लिए मोडेल बनेगा जी अब देखिए 2014 के पहले क्या हो था 2014 के पहले आपके सारे मीडिया वले निकाल दीजिए फ्रेजाइल फाइव फ्रेजाइल फाइव यही एडलाइन होता था आज जी हम बाइब्रनेट एकॉनोमी बन गए है आए मैफ ने दुनिया के 150 देशों का समू जिसमें चाइना भी है हिंदुस्तान भी है जिसको हम कहें क देवलोपिंग कंट्रीज है या जो इमर्जंग इमर्जिंग एकॉनोमी वाले देश है ऐसो का एक सभू का उनको क्लाजिपाइ करके उन्हों उसका एनालिजिस किया बड़ा इंट्रेस्टिंग है एने एक पागार से यह इंडिया का पीयर गूव हम कह सकते हैं अब देखे इंडिया पर केपिटा जीडिपी इस पीयर गूव से तीस प्रतीशत के आसपास थी जाने पूरा इंडेर सोर देशों का इसे उस समय अटल जी की सरकार थी 98 से 2004 अटल जी के अपने कारखन में यह 30 प्रसंट को 35 प्रसंट ले गए अच्छा अच्छा प्रोग्रेस वा लेकिन दुरभागे देखे जी 2004 में यह सब फिचरी कंपनी आ गई और फिचरी कंपनी ने अटल जी की महानत जोदिश पर पानी फेर दिया 35 प्रसंट को 30 पर ले आ गए और लोग यानि इन सारी कंप्रीस ने बारत से जादा अच्छा प्रफॉर्म किया और हमने बुरा किया यूपीए की सरकार में भारत डेवलपनी वर्ड की अपिशा और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो भी हमसे आगे निकल गए लेकिन 2014 में हमाए सरकार बनने के बाद 2019 तक में आपको खुशी होगी है हम 30 पर से 37 पर पहुंचा दिया और 24 तक मैं जब पहुंचा हूँ ये मामला 42 पर संट पहुंच गया है याने 30 छोड़ा था हम 42 लेया और यह हाई एस ट्राइज याने हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपिक्षा बहुत तेजी से बड़ी है अगर आप 10 साल के कालखंड में इंफ्लेशन को भी ले जो महँगाई फितनी चर्चा करते हैं तो ये 10 साल सबसे कम सबसे कम इंफ्लेशन वाला कालखंड रहा है ये मैं इतना सारा जो कहता हूँ और हकिकत के अधार पर कहता हूँ कठोर परिशन करने के बाद एक्षिव किया है जी पूरी सरकार को मोबिलाइज किया है और लक्ष को पार करने के लिए जी जान से जुड़ गए हैं उसके बावजुद भी मोदी क्या कहता है जी तो ट्रेलर है मुझे तो और आगे जाना है और नहीं नहीं आकांग शाहिए और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूँ अब देश को लेकर के और कॉंग्रेस था जहां तक मैनिफेस्ट हो है कोई मुझे बताए क्या चुनाव के अंदर पुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्ट हो यह कोई शोपिस के लिए होते हैं क्या सच्थ मुझतैं मिडिया का काम है कि हरे कुलिटिकल पार्टियों की मैनिफेस्ट होकी बाड़ी की से इजह आट परताल के हैं मैं इंतिजार कर रहा था कि मिडिया करें पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था मैं को आज कर नहीं रहा कि मुझे मैनिफेस्टो देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी छाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएगे पता नहीं अब उनकी व्यस्त्रता कुछ और है मैनिफेस्टो में उनकी तरब से जो परोशा गया उतनों गुड़ी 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 उशालते रहे फिर मुझे लगता भी तो एको सिस्टिम का अबना मिली पहर लगता है अब मुझे सच्चाई लेकर जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफेस्टो में जो बुराइया है उसको कोई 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 कि निस्पक तरिए साथा है तो अच्छा है आखिर कर मुझे मजबूरन यह सच्चाई लेकर क्या रिपड़ी आप देखे साथ और उनके एक महासाई ने अमेरिका में इंटर्वी दे दिया इनेरिटन्स टैक्स तो इनेरिटन्स टैक्स की बात ले आए पच्वन परसंट टैक्स आपकी प्रपर्टी अब अब मैं विकास और विरासत की बात करा हूं यह विरासत को लूट रहे की बात करते हैं तो मैं और वेल्ड रिडिविस्टिविशन की बात करते हैं और उनके आज तक का इतिया से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मे बारे इस सब मेरी रिस्पॉंसिबिलिटी है कि मैं देश वाश्यों को बताऊं कि भी यह इस दिशा में ले जा रहे हैं अब आप ते कीजिए जाना ने जनता जनाना का हरता है लेकिन मेरा दाईत्व बनता है कि तर्थे वो आधार पर तर्थे आधार पर उनकी हकिकोत आधार पर मुझे बताना चाहिए वो मैं बता रहा हूँ साइम पिटराजी ने जो है इनहरिटेंस टैक्स की बात की जो हम लोगों की जमा पूंजी है जब हम अपने लोग पूरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा भारती जनता परटी की विशारदारा साब है जी हम अपने विशारदारा के आधार पर कारकमों को लेकर के मैंजिफेस्टों को लेकर के देश के सामने जाते हैं कुरपा करके ऐसे महासादों के विशारों को हम पर बंद होगे बाए बोधी जी राहूल गांधी ने एक बात और कही है, वो कहते हैं कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे, इसी से जोड़ा सवाल है, इसलिए मैं पूछना चाहरा हूँ, एक national x-ray कराएंगे, बात सिर्फ caste census की नहीं है, जो कि वो करते आए हैं, उस पर किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कितनी institutions में भागिदारी है, और उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे, इसको आप कैसे दिखते हैं? सबसे पहले तो, इस देश में जो लोग अपने अक्मो राजनिती के एक्षपर्ट मानते हैं, जो लोग देश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइक्व हैं, कि वो ऐसे लोगों को पूछे, कि जिस परिस्तित्यों का वर्णा आप कर रहे हो, अगर यह सही है, तो सपता, साथ, पैसल साल तो आपने राज किया भई, यह मुसिबत के जन्म दाता है, आप हो, और आपने अब तक कि यह बरबादी लाएक जो हैं, पहले उनका जवाब मांगो भई, नमबर बन, नमबर तो, एक्षपर का मतलब क्या है जी मतलब हर परिवार में जाना, गर-गर चापा मारना, अगर किसी अनाच के डिब्वे में किसी महिला ने अपने गहने चपा के रखे हैं, उसको भी एक्षपर किया जाएगा, उनके गहने ले लिए जाएंगे, जमिनों का हिसाब किताब किया जाएगा, और फिर उसको रिडि पूरी तरह अर्बन नक्सल को सोच का सीधा सीधा प्रगड़ी करना है, और इसलिए मैनिफेस्टों आने के दस दिन ते बाद भी ये जो जमात आये दिन लिख्था पटी करती है न, उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है, तम मेलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है, कि द रही है, आपको लूट रही है, तरकिब हो रही है, और दूसरे पार्ट है, डॉक्टर मनमोहन सिंग्जी वगर उनने हाल बाद कहा है, कि जो भी संपत दियोंगी इस पर पहला अधिकार किसका होगा, तो हिसाब किदा तो साब हो क्या करना चाहते हैं, आपने ये सवाल भी उठाया है, 2006 का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है, जिसमें मनमोहन सिंग्जी ने कहा है, कि गरीब गरीब लोग करीब मुसल्मानों का पहला अधिकार रिसोर्स पर है, ये उन्होंने साफ कहा है, आपने उसको मैनिफेस्टों में भी ये बात पॉइंट आउट की है, कि OBC का OBC रेजर्वेशन का जो है पार्ट लेकर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे, और 2004-2014 के बीच में उन्होंने चार-पांच बार ऐसा करने की कोशिश की भी है, अरे भाई, ये तो बड़ा इंटरेस्टिन सवाल आपने पूचा है, जरा मेरा जवाब लंबा हो जाए देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा, आप कॉंग्रेस का इत्यार देश के जिए, नब्बे के दसक से ये मांग उठी है देश में, समाज का बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था हमारे लिए कुछ होना चाहिए, उसके लिए अंदोलन हुए है, नब्बे से प पाने की कोशिच की है, यहने नब्बे के पहले का उनका दसक है, फिर उनको जितनी कमिशन बने, जितनी कमिटिया बनाई, उसके भी रिपोर्ट्स, OBC के विचार के प्रक्ष में आने लगे, अब उनके से भारोसे कोगी वो नकारते रहें, रिजक करते रहें, दबाते रहे नब्बे के दसक में, उनको लगा गभी अब इसको जरा, उनकी वोट बेंक की राजलिती के अनुसार उसको टन दिया जाए, उनके पहला पाप के क्या, नाइटीज के दसक में, करना टका में उनके धर्म के आधार पर, आपको याद होगा, करना टका में उनके धर्म के आध को नकारना उस विचार को दबाना उस विचार को रिजेक्ट करना लेकिन राजलीती खाकर मुसल्मानों को OBC गोशित कर देना है केंद्र से कॉंग्रिस गई 2004 तक यह प्लान ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ 2004 में उफिर आए तो आते ही आंद्र में मुसलिम को OBC कोटा इदेना ताय कर दिया मामला कोट में जाके उलज गया अब OBC के 27% जो आरक्षन में मिला हुआ है भारत के संसत ने दिया है समीधान के मुल्गुत भावना के प्रकाश में दिया है 27% सेद लगाने के उन्होंने तहरी करती दाका डालने की कोशिश की 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसेल के मिटिंग हुई जी है NDC की मन मोन जीन ने बयान पर बहुत बड़ा हंगाम हो गया है दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही है 2009 के गोशना पत्र में फिर से इसका जिकर किया 2011 में केमिनेट नोट है इसका 2011 के केमिनेट नोट में ओभी सिके 27% हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना उन्होंने तए किया जी 2012 यूपी चुनाओ में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाइक ओड ने इसको रिजेक कर दिया रद कर दिया कानूनी जज्जमेंट आ गया एस्सी में गये सुप्रिंग ओड में गये वहाँ उनको कोई रिलिफ नहीं मिला 2014 के गोशापत्र में भी दर्व के आधार पर आरक्षण की बाद कहीं है जबकि हिंदुस्तान का सम्विधान जब बना तब तको आरेसेज वाले बीजेपी वाले सम्विधान जबा में नहीं थे बाबा साब आम्रेकर जेसे लोग बैटे थे पंडिक दरू जेसे बैटे थे सता अवले पर बैटे थे देश के कई महपुरस बैटे थे उन सबने लंबे चिंतन के बाद पाई किया था कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता 2024 के चुनाओं में आप देख रहे हैं उनका मेनिफेस्टो और मैंने का इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है यह मुस्लिम लिगी नीतिया उन्होंने अपनार शूर किया अब यह जो उन्होंने सित्या बनाई है मुझे बताईए कि देश के लोगों को यह जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जिया उड़ा रहे हैं जिस प्रकार से लोग बापा साब आम्बेट करको अपनित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं जो कलम के धनी हैं जो निस्पक्ष हैं उनका इदाईत्व बनता हैं कि ऐसे समय देश को वो एजुकेट करें सही चीजे बताएं कॉंग्रेस का कहना है कि उन्होंने ऐसा स्पेसिफिकली नहीं बोला है जो कि उन्होंने मैनिफेस्टों में बोला है उन्होंने लिखाया कि इनकरेज और एसिस्ट करेंगे स्टूडेंट्स को बिलॉंगिंग तो दे माइनॉरिटीज उन्होंने ये काया कि विल इंशॉर माइनॉरिटीज रिसीव देर फेर शेर अफ ऑपर्चुनिटीज ये बोला है तो इसको आप कैसे पढ़ते हैं मितले इनके मैनिफेस्टों को मुझे पकर नहीं जरूते हैं मैंने 1990 से आपको हिसाब दिया जिए जिए 1990 का हिसाब देखोगे उसके बाद आप क्या करोगे मुझे अब उसे उसमें एनालिसिस करेंगे जरूते हैं पड़ती है आपको 1990 से लेकर के डॉक्टर मनमोन सिंग जी के 2009 के बयांतर कर सारी चीजों को एक टेबल पर लेकर के देखोगे तो आप बिल्कुल इस वह से क्या निकालोगे बाई मैं नहीं निकाल रहा हरे को यहीं निकालना पड़ेगा यहां मतलब की यह कहें करके यहां जाएंगे वो और यह जो भागीदारी की बात करते हैं इंस्टिटूशन में कि जाजेज OBC नहीं है मीडिया में OBC का रेप्रेजेंटेशन काम है इसको आप कैसे दिखते हैं अब मुझे बताईए जो 2014 में हम आए हमने ऐसी कोई निती बनाई है क्या जो जिसके कारण किसी को ऋहीं कि न back रहा है अगर उन्होंने सचेई अर्थ में सेकुलरिजम किया होता आप सचे अर्थ में साबाज किया होता वोट में न की राजनिती न की होती न उनको आज इस प्रकार से जूठे कागेजों को ले करके घुमना नहीं पड़ता। एक बार अटल जी पाएं, दूबार मेरे समधियां। तो ये हमारे आचरन से पता चलता है, कि हमारे रोटेशन होगा। यह डिसाइड लेकर पा रहे हैं कि किसको पीएम बनाएंगे तो एक एक साल के लिए सब लोग पीएम बनेंगे। सवाल मेरा थोड़ा बड़ा है, सवाल यह है कि क्या आपको लगता है कि जिस स्टेज में इंडिया का जो डिवेलप्मेंट स्टेज है। दो अलग अलग सवाल है। देखिए आप ओंग्रेश का करेक्टर देखिए। उनके हाँ राजस्थान में पार्टी के अंदर आंतरिक संगर था। तो उन्हों फर्मुला बनाई डाई डाई साल मुख्य मंतरी की। दाइसाल एक मुख्य में तरी रहेंगे, दाइसाल दूसरे मुझे यह वरास्ता में formula बनाई थी, non formula है, 36 में ऐसे हमकी party के भीतर जगड़ा हुआ, तो वहां भी आन्योंनोंने formula बनाई कि दाइसाल एक, दाइसाल दूसरा. और उनके मामला समावब करकर गारी चलाई. और ये भी सचाहिए है कि धाई साहिल के बाद वो मुकर गए यह ने खुद की पार्टी के साथ दोका किया खुद की पार्टी के अंदर उनी दोका करने के उनकी प्रवुति इसका मतलब ऐसी फॉर्मिला कॉंग्रेस के दिमाग में होना ये प्रूवन है और मैंने अभी कहीं मीडिया में पढ़ा उनके कोई छोटी से मिटिंग भी थी मीडिया में पढ़ा मैंने अब इसमें ये कहा गए अब आज के स्तिजम मोदी बार बार पूछ रहा है इतना बड़ा देश किसको सुपरत करे अपको नाम तो होना चेह न इतना बड़ा अब किसी कम नाम दीजिए कोई तो नाम देना पड़ेगा न अरे क्रिकेट की टीम होती ही वो भी कैप्टन बड अब बताने ही रहो कितना बड़ा देश देख इसको अब जांकर मेरों को ऐसे फॉर्मिला बनाई है कि भई बन यर बन पीम फॉर्मिला अब एक पीम एक साल रहेगा तो आएगा पूरी नई सरकार बनाएगा कैबिनेट बनाएगा तो फिर सपत समारों चलते रहेंगे पां वो सपत समारों को उलते रहेंगे अब कोई देश ऐसे चल सकता है इतना बड़ा देश जी है देश ने तीस साल तक अस्तिरता देखी है मिली जुली सरकारों का दोर देखा है आज दुनिया में भारत के प्रतिक विस्वाफ बढ़ा है उसका कारण भारत के 140 क्रोड लोगों उने एक स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बनाई तो कोई भी भरोसा करेगा है यहां इस सरकार के पास मेंडेट है मिली जुली सरकार पर को भरोसा है नहीं करता है और इतना बड़ा देश ऐसे धोड़ा चल सकता है लेकिन आज देश की राजनिती ऐसी है कि रीजनल एस्पेरेशन्स को ओनर करना ही होगा और इसलिए हमें पूर्ण बहुमत मिला फिर भी हम सरकार एंडिय की बनाते हैं एंडिय के साथियों को लेकर के बनाते हैं क्योंकि एक पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनिती उजवल भविश के लिए देश की लोगों के एस्पिरेशन के लिए रीजिनल एस्पिरेशन को उतना ही रिस्पेक्ट देना चाहिए उतना ही हिस्सा देना चाहिए और ये करेक्टर एंडिये ने डेवलप किया है भारती जनता पार्टे ने करके दिखाया है आपने regional aspirations की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे एक सवाल और जिससे पहले कि उस पर आते हैं opposition की सारी parties, राहूल गांधी, Congress सब ये कहते हैं कि मोधी जी ये जो है match fixing कर रहा है इस चुनाव पर उन्होंने कहा है कि ED, CBI और EVM के बिना आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं क्या कहेंगे आप EVM का जवाब तो देश की Supreme Court दे दिया है और 2014 में इनके पाद ED थी, इनके पाद CBI थी तो हार क्यों गए पर, मेरे Home Minister तक को जन में डाल दिया था तो हार कोछ गए हो, अगर ED, CBI से चुनाव जीते जाते तो ED, CBI क्या काम तो इतने सालों तो Congress नहीं किया है वो जीत जाते हैं जी और इतना बड़ा देश एक Municipality का चुनाव फिक्स नहीं कर सकते हो भई जार करके देखो, यह संभव होता है क्या फिक्सिंग, क्या दुनिया को मोरग बना लेकिन दूख इस बात का है, कि ऐसी बाते करने वालों को आप मीडिया के लोग उनको पूछने के वज़ा आपको पूछते हो मोदी जी थोड़ा सा, लेकिन इसमें एक बात चुक्ता सा है, मैं मानता हूँ पिछले कई दिनों से इंडी अलाइंस के लोग इतने निराश हो चुके, इतने निराश हो चुके हैं, कि अभी उनको बहाने डूनना बहुत जरूरी बन गया है क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी, इसलिए मैं समझता हूँ, शायद वो अभी से ये सारे तर्क ढूंड रहे हैं, कि पराजय के तर्क क्या होंगे, शायद उसी की उनकी इंटरनल एक्सरसाइज है ये मोदी जी दो स्टेट्स अहम है इस चुनाओ में, एक है करनाटका और एक है महराश्टा, करनाटका जहां पर अभी आपकी हार हुई थी विधान सभा की चुनाओ में, और महराश्टा इसलिए क्योंकि वहाँ पर एक अजीब सी खिछड़ी बनी हुई है, तीन पाटियां, दो पाठियां टूटी है, मेरे दो साथी मेरे साथ हैं, सबसे पहले शुरुवात करते हैं करनाटका से, तो हरी परसाद जी जो हमारे वहाँ के वहाँ के एडिटर है वो आप से कुछ सवάλ पूछना चाता है में, अबिक हैं करनाटका लिए नेहा हिएमट मर्डर केस, मलश आप क्या सोच रहे हैं यह अभी फोकस शिफ्ट हो रहा है क्या करनाड़क का चुनाव का फोकस ऐसे इश्यूस को शिफ्ट हो रहा है देखिए नद्दा जी का कारकम वहाँ चल रहा था और इतनी बड़ी गटना गटी थी और ऐसी चीजों में हमें वो किस दल के थे वो कॉंग्रेस के थे उसकी बेटी की हत्या हो गई तो हमारा क्या यह हमारे समस्कार नहीं है नहीं हमारी सोच है और एक मानविय संबेदना का विश्य है और मैं मानता हूँ कि अच्छा हुआ और देख जी ने इतनी चुनाव के आपा धापी मैं भी उनके स्वानतवाना देने का प्रयास किया है यह पूरी तरह मानविय वहवार है मैं भी अब मुझे मैं पताता हूँ कि साहिए कुन सा चुनाव मुझे आप देगी है लेकिन रहुल जी कहां कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गरबर हुआ तो मुझे पता चला तो मैंने तुने दिन को फोन किया ने तब भे आपको कुछ धिकत हुई यह क्या हुआ है प्रिम्या जी फिर हमारे एहमद पतेल से उसारे लोग उनका हेलिकाप्टर एक दिम से क्रैश कर गया मिझे पका जाना मने तो इन फोन किया मैं यहाँ से आपको एर एंबिमेंट भेजता हूं तो एमद दिने मुझे गार ने अभी बलकुल हम लोग सरामत है इवा ठीक है है हेलिकाप्टर को नुक्सान हुआ है लेकिन हमें कुछ तकलिफ नहीं हुई है एक बार सोनिय जी कासी गई इलेक्शन कंपेंट में और वहां उनको तब यह एक दम खराब हो गई तो मैंने तुरंट यहां से सब को भीजा मैंने कब देखो क्या मामला है यह दावाई जाद उनको तो यह एक तु मेरे समस्कार भी है अब मैं मानता हूँ कि यह राजनेती से परे होते हैं चीजे तो मेरे लिए किसी कभी किसी भी परिबार में आप परती आ जाए यह हमारा राजनेती से उपर उट कर गई ही वेवार होना चाहिजी रड़ परिपकर कर खुम्राण्य का सहुएं तो मतारपा कर गई है यह राजनेती इंड़ आयाद राजनेती से आपर एब ठहानेती से खुए जो इंड़ पर ठापूर दियू यह यह उप्र जयो तो बिंद्दरिश्च पर्णिश्पर एफ लिएर्बगरे इंड़ी वरे ज़्यादा फोकस हो रहा है इसका वजह से तोड़ा सा बीजेपी का अंदर भी कुछ लोग नाराज भी है उदर कि वह एक्चुली आपका मन में करनाटक में अभी बीजेपी कितना सीट जी सकते हैं क्या है नमबर वन करनाटका की जनता पश्यादाप कर रही है कि हमने इतनी बड़ी गलती कर दी इनको बढ़ा दिया तो जन समर्धन वारा कम नहीं हुआ है जन समर्धन वारा बढ़ा है लेकिन इन्होंने इतनी कम समय में है सीएम कौन अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए श्रपत हुआ है सीएम का लेकर सैटल नहीं हुआ है अपने आपको सीएम मानने वाले लोग बहुत है उसमें अब कामों जोस है देखिये चर्मरा अगे है बंबलास हो रहे हैं हत्याय हो रही है आर्थिक स्थिति पूरी तरह कंगालियत के स्थिति में है वादे तो बड़े-बड़े कर दिया हुआ है और फिर टैंग लगा है ऐसा होगा तो यह मिलेगा वैसा होगा तो नहीं मिलागा बटलब आप जंता के साथ दोका भी कर रहे हो जब हमने कहा कि भी हम इन हिन लोगों को आईश्मान काड़ देंगे बटलब देंगे फिर इप्टेन बट लगा अगर कि उसमें बेईमाने नहीं करी चाहिए अभी जब हमने कहा कि हम सतर साल से उपर के किसी भी वर्क के व्यक्ति होंगे इनको आईश्मान काड़ देंगे बटलब देंगे आपने यह हुम्मत हो नहीं सी है उन्होंने किसानों की जो योजना थी उरहत कर दी किसान सम्मान नहीं थी कोई कारण नहीं है इस प्रकार से करना का आप बता आप कोई सोच सकता है जब बैंगलूरू दुनिया में हमारा बहुत बड़ा देश की इज़त बढ़ाने में बैंगलूरू का बहुत बड़ा रोल है दुनिया में जब जाते हैं तो बैंगलूरू कहते ही ऐसा लगता है वो जैसा परिचीत है टेक हब को रूप में जाना जाता था आपने देखते ही देखते इसको टेंकर हब बना दिया और टेंकर में भी माफिया साही चल रही है पानी के लिए लोग तरस रहे हैं अगर यह जो हालत होनों ने कर दिये अब यहाओं के स्कॉलर्षिप आपने संख्या भी कर दी कि लोट मांगा उन भुद्ड्डों का आप दे नी पर रहे अचाईव ने के लिए वोट मान रहे हैं और वह खील से हटे इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं जहां तक भारतिय जनता पार्टी का सवाल है, हम टीम स्पिरिट से काम करने वाले लोग हैं, भले मेरी टीम ने मोदी को आगे किया, लेकि मेरी पूरी टीम काम कर दिये जी, उसी प्रकार से ये दूरत्मा जी हमारे वरिष्टर नेता है, लेकि काम पूरी टीम कर रही है, और कर तीम महनत करती हैं लोगो विष्वाफ भी है और हम आगे बढ़ रहे हैं। कर दो गीव और राइफ फुल कंपंसेशन वाट सिवर ओपनी सरकार थी और वहां ड्राउट था हुआ समय मैंने खुद के ने उनकी पुरी टीम को यहां बुलाया था अजया प्राइमिस्टर मैंने उनकी टम में इनको बुलाया था बैठकर के मैंने का भाई पहले हम जल संच के योजना हमाने बनानी चाहिए अब जहां तक स्ट्रेट डिजास्टर रिलीफण का सवाल है हमारी सरकार ने पहले ही जो केंदर का हिस्सा होता है वो उनके यहां बैंक के खाते में जमा करके दे दिया हुआ है हमारी इंटर मिनिस्ट्रेल टीम उसने भी प्रभाविक शेत्रों में जुनियम है पदद ही हो जो हमने नहीं बनाई कई दसकों से हैं उसकी अनुसार वो टीम महां गई है जा करके उसने सर्वे किया है और हर बाराचा होता है जैसे मैंने हाँ गुजरात में भूकम पुबा तो मैंने एक मेमरेंडम भेजा बाराच सरकार ने एक टीम भेजी उन्होंने सर्वे किया उन्होंने हेजाप के बाव लगाया अब यह सारी प्रोसेश चली आचार सहीं को आ गे तो हमने एलेक्षन कमिशन को कहान भए हमने विशह हैं हम इसको जटहीं आप पर मिशन देंग तुम्हें विलास बड़े या आप से कुछ महाराश्रा के बारे में बात चीत करना चाहिए। क्या उद्धो ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ या उनके पक्ष में आप कोई एक सिंपतिकी लहर देख रहे हैं। लंबे अर्से से मिली जुली सरकार चलती है। बिलास राव देशमुक थे तब से लेकर के आप देखिए। शरत पबार भी जब मुख्यमंत्री बने थे। वो भी और भ्हमत के साथ अकले नहीं बन पाए थे। दूसरा महारास्ता का दुरभागे रहा है। कि लंबे अर्से से पांच साल तक कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है। देवेंदर फड़नवीश पहले व्यक्ति थे लंबे अर्शे के बाद जो एक पूरा स्कारचाल मुख्यमंत्री रहे है। और पूरी सरकार बेदाग रही है। पूरी सरकार लोगों के भला करने वाली सरकार रही है। अब सिंपति हमारे साथ होनी चाहिए है। कि जो लोग हमारे साथ चुनाओं लड़े हैं। जो लोग हमारे साथ चुनाओं लड़ करके महराचा के लोगों से भोत मागा। लेकिन मुख्यमत्री बनने के फुद के व्यक्तिकत महत्वकांख्षा के कारण और उसमें अहंकार भर गया इसके कारण आपने बारसाब ठाकरे के जमाने से बनी-बनाई इस जोडी को दोका दे दिया और उसका लोगों को भुषा है बीजेपी के प्रति सिंपत्य है दूसरा शिवस्ताना के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ या एंसिपी के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ वो साब साब दिखता है कि जब आप अपने परिवार के लोगों को ही पात्मिक्ता देते हैं और बाकियों को नहीं देते हैं तो कभी में कभी तो कठी राइक होती है सरद्राव के घर में जो मुसिबत है उनके पारिवारी जगड़ा है बतीजा समाले कि बेटी समाले यहां भी इनका जगड़ा यह है कि और कोई सक्षम देता उपर आए कि खुद का बेटा भले अभी जै इस प्रकार के पारिवारी जगरों के परती नफरत करता है सिंपती नहीं करता है तो यह बेलकुल ही आप सिंपती सब्दे लेकर के सिंपती दिलवानी के अगर कोई कोशिश करता है तो मैं समयता हूँ वो भी फेल जाने वाली है लोग नफरत करते हैं लोग ऐसी चीजों को स्विकार नहीं कर सकते हैं कि यह तुम्हारे घर के जगए तुम घर में निपनों ना महाराश्टा को क्यों परबाद कर रहे हो कि तो गुस्षा है तूसरी बात है जहां तक आज सिंदी जी के नितुरत में जो सरकार चल रही है भारती जनता पार्टी का ज्यादा सीटे होने के बाद में त्याग किया है त्याग महाराश्टा की भलाई के लिए किया है कुछ लोगों को लगता था कि हम CM बनना चाहते नहीं कि हम CM बन सके giy नहीं बने है माहराष्ठ जग जंताओं को हमने convince किया है कि हम माहराष्ठ के लिए जीते हैं हमारे लिए नहीं जीते हैं और इस चुनाव में ये सिंपती हमारे पक्षमे है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमिंत्री सफ़ड रहा हुआ मुख्यमिंत्री वो अट डेप्यूटी सीम बन करके भी एक पकार से खुद के सम्मान को छोड़ करके आज भारतिय जन्रता फारटी सिर्फ पर सिर्फ महराष्टर के उजवल भाविश के लिए और मैं मानता हूँ हमारे देश में बंगाल बरबाद हो गया कोल करता है एक देश एकनोमिक को टायू करता था लेकि महा इस प्रकार की उठापक्टर के राजनेति ने बरबाद कर दिया बिहार और उत्तर प्रदेश अस्थिर्ता की राजनेति ने तभा करके रख दिये थे महाराष्टर को इस हालत में जाने नहीं देना चाहिए मुंबई देश की आर्थिक राद्धानी है हमें देश हित्वे भी महाराष्टर में मजबूति के साथ आगे बढ़ना चाहिए और ये बाप हम महाराष्टर की जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहे हैं और महाराष्टर की जनता बहुत पोसिटिल रिस्पॉंड दे रही है महाराष्टर में बीजेपी, शिवसेना और नसिपी की महायूति बनी है लेकिन इस चुनाओं में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रही है अभी तक टिकट का वितरन भी बहुत जगा पे नहीं हुआ है ये महायूति पर एक बड़ा सवाल नहीं है मुझे लगता है ये जो पहले दो वाक्ते बोले न उसके सिवाए बाकी सब जो बतार वो उन लोगों का पॉब्लम है वहाँ सीटे तैनी हो पा रही है वहां दिरने नी हो पा रहा है वहाँ पैरलल चुनाओं लड़े जा रहे है मिल जूल करके सीटे तहे करके चल पड़े है जी और वैलिन एडवांस कर दिया है सिवसेना, बीजेपी और एंचिपी इतीनों ने इसको कर लिया है सामने जो नकली पार्टियों का मेलाब मेलाब है वहाँ नहीं हो पा रहा है जी उल्टा है हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे है बोड भी बढ़ेगा, सीट भी बढ़ेगी सर, 2017 में आपकी सरकार ने शरत पवार जी को पद्मो विभूशन दिया था जो देश का सेकेंड हाइस सिविलिन ओनर है लेकिन पिछले मंगल बार को शरत पवार जी ने एक कहे दिया मराठी में ते मराठी ता समना ले कि मोदी जी देशा से नवे पुतीना है आप नए पुतीम बन रहे हैं आप इस कमेंट को कैसे देखते हैं मैं उनका आधर करता हूँ आज भी करता हूँ और मैं मानता हूँ सारवजनिक जीवन में लंबे अर्शा तरक जिंगे लोगों ने काम किया है हमारे साथ रहे न रहे हमारे विरोध बने वालग बात है इसका मतलब यह हुआ कि जिसके अंदर वो पुतीन को देखते हैं उसकी सरकां से एवर्ड लेकर के वो गर्व कर रहे है यह तो बहुत बड़ा कॉंट्राडिक्शन है हुए लेकिन वो गर्व कर रहे हैं जहां तक मेरी पार्टी की सोच अब देखे हमने भारत रत्न दिया तो किसको दिया पणव मुखर जी नर्से माराओ चोदीर चनांसें जी करपूरी ठाकोर और इस देश में किसे ने क्वेस्चन नहीं क्या मधिजी अप इनको क्यो भारत रत्न दे रहे हैं सब को लगता हाँ यार यह डूठा डिजर था किस दिल के थे हमारे खिराब देशारी बाते उनों ने बताई भी ऐसे लोग हैं लेकिन निलने उसके आधार पड़ी होता है आप पद्मपुरस्कार देखे मुलायम सिंग जी असम के तरूंग गोगई जी पी यह सांगमा जी जमीर जी ऐसम कर्शना जी आप देखे जी सारे लोग हैं दुसरी पड़्योक हैं हमनों उनको पद्मपु दिया हम पद्मप देते उनको अपने अपने क्षेतर में現在 उनका योगदान है देश के लिए जोगयों को नकिया है यह देश का दाइत्व में अगर देश का है गल का नहीं है जी यह मोधी की पर्सनल पॉपर्टी नहीं है यह भारती जन्तापाटी का उस पर कॉपिराइट नहीं है जी तो मैंने पूरा पद्मपुरस्कार तो मैं मनता हूं कभी अगर आप स्टोरी चलाएं मीडिया के लोग इंट्रेस्ट करें भारत में पद्मपुरस्कार को कैसे परिवर्तित किया गया कैसे पद्मपुरस्कार एक प्रकार के सच्चे अर्थ में सम्मान बना दिया इतना बड़ा काम उने किया है अगर तारीफ होनी चाहिए इस बात की होनी चाहिए कि आप बहुत बड़े सोच व प्रदेश की करते हैं सबसे बड़ा प्रदेश है 80 सीटे वहां से आ रही है क्या इस बार आप लोग 2014 का रिकार्ड तोड़ पाएंगे 70 सीट लाएं थी बीजेपी 73 इंडिये इस बार अगर देखे तो अखिलेश और राहूल साथ में चुनाव लड़ रहे हैं और दमखम के साथ जो है पूरे परिवार को उन्होंने वहां से उता रहा है खुद कन्नौच से लड़ रहे हैं अख जितने घर्व से सब उतरे हैं सब उतरे हैं सब उतरे हैं चार बार बोल रहे हैं ये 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 मजबूरी है क्या है परिवार के लोगों को उतारना पड़ रहा है ये मजबूरी है ये उनका मूल करेक्टर के इसके सिवा उनके बाद को है ही नहीं है फैमिली मेंबर के लिए ल लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता को अपना भविश्च क्या है उसकी समझ पूरी है और इसलिए मैंने पार्लामेंट पर कहा था कि आज उत्तर प्रदेश की और देश का हाल ऐसा है कि बड़े बड़े नेता लोगसभा के मैदान से भाग रहे हैं राजसपा का रास्ता खोज और हुआ वैसा ही है बड़े लोग ने चुनाव लट नेकले तयार लेगे जी लेकिन हमें जिम्मेबारी के साथ काम चल रहे हैं सब को साथ लेकर के चल रहे हैं और मुझे पक्का भी स्वास है कि अब शायद कुछ बचेगा नहीं उनका कुछ नहीं बचेगा नहीं का अंग्रेश साब आपके पीछे कहता है कि सरगार जो है एडी सीबिया इंटिलेजेंस एजनसी इसका इस्तेमाल कर रही है आपने कहा है कि एडी इंडिपेंडेंट है सिर्फ एक सवाल यह है कि ऐसा देखा गया है कि 25 नेता का एक सर एक अनालिसिस एक नियूस पेपर ने की थी अधिवी केस डॉप नहीं किया गया है जो अदालत कहेंगी वही होगा हम को दिर्णे ने केस्वाकंत्र है दूसरी बात है पॉलिटिकल लिडरिशिप के स्केस कितने हैं अधार एक अगर इन समस्ताओं का जन्म लोगा है अगर इन समस्ताओं का जन्म इस इसी काम के लिए तो काम नहीं करेगी यहां और अधालत एतरी बेड़ी है जी किसों को दमानत नहीं देरी अधालत तो अधालत देती होगे नहीं और दस्टाचार के मामले में हम कम सखम इसको लाइट नह लेजी सच पुछ में देश में चर्चा होनी चाहिए कि पहला एक जमाना ऐसा था आरोप लगता था तो भी हल जाते थे आज गुना सिद्ध हो चुका है सजा हो चुकी है फिर भी आप हाथ हुचार कर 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 के फोटो निकल आ रहे हो आप ब्रस्टाचार का महिमा मन मन कर रहे हो इस देश में अलोचना का विशे होना स्वेश ब्रस्टाचार को नियू नॉर्मल के रुप में ट्रिट नहीं करना स्वेए बरना इस देश का बहुत दुक्सान होगा जी यह सवाल बीजेपी और अदर्स कमाना नहीं है देश के लिए ठीक नहीं है आप इसके नूर्मल बना दे और मैं देख रहा हूँ दिरे दिरे ऐसा बातान बनाया जा रहा है आँ ठीक है यार वो तो चलता रहता है यह यही तो गरीब आद मीं मर रहा है जी हमने कैसे भी करके इससे देश को मुक्त करना चाहिए रिजॉल्फ होना चाहिए यह कंट्री का वो नहीं हो रहा है जी और मैं तो मानता हूँ देखे मैं कुझो कोशिश कर रहा हूँ एक है सिस्टिम को पॉलिसी डिवन बनाओ टकलनोजी को भर पूल लाओ आज हमने पहले एक प्रदान मंत्री कहते थे एक उर्पे जाता है 15 पहसे पहुंचता है आज मैं कहता है एक उर्पे जाता है पूरे 100 पहसे पहुंचते है डारेक बेनेटिबियर ट्रांस्पर्ट क्यों शिस्टिम को सुधार हो भी हमने जैम पोर्टल बनाया को करोप्शन को कम करने दिशा में हमारा बहुत बड़ा कदम है जी दूसरा समाज को भी जगा जिए समाज को भी आदत तालोग भी प्रस्टाचा बुड़ा है किसी भी इस तरप पर प्रस्टाचा असे मुक्त रहा जाए और देश में वह वात बन रहा है तो पर लिटिज लोगों को डर नहीं है और मैं मानता है उसमें कुछ मात्रा में ये जो सिर्फ हमारा भी रोध है इतले उनका समर्धन कर देना ये शोभा नहीं देता है भई आपने पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये आर्टिकल 370 को रद किया CAA को लेके आए मगर opposition leaders इस campaign में सब कह रहे हैं कि अगर वो सरकार बनाएंगे तो इन सब को जो है CAA को repeal कर देंगे ममतब energy खास करके कह रहे हैं CAA को implement नहीं होने देंगी इसको आप कैसे देखते हैं पहली बात है कि जिसको भारत का सभिदान समझा है विसको भारत के federal structure का पता है किसके पास कौन काम है वो सब पता है वो कभी ऐसी बात बोलेंगे नहीं क्योंकि ये उनके अधिकार खित्र का विशय ही नहीं है अगर मोदी भी राज्य का मुख्यमंत्री होता है तो नहीं कर सकता है जो भारत सरकार के विशय हो भारत सरकार करेगी जो राज्य सरकार के विशय होते हो राज्य सरकार करेगी लेकिन जनता को मुर्द बनाने की फैशन हो गई है जनता को अंबेर में राखने इसलिए कुछ कि इतनी बड़ी बाते करते करते ने कि हम्मत है क्या वो पेस कंफर्स करके बोले कि हम 307 फिर से वापी लाएंगे हिम्मत है तो कोई भी दल हम्मत हो तो आ जाए मैदान में मोधी जी बंगाल की तरफ चलते हैं वेस बंगाल में जो है इस बार चुनाओ काफी जोरों में लड़ाई हो रही है पिछली बार जब आप 2019 में 18 सीट लाए ते 42 में तो लोग लोग चकित रह गए थे लोगों को उमीद नहीं थी कि आप 18 सीट लाएंगे इस बार आपके एक ने काया कि 36 सीट आ सकती है राजनाच जी ने मुझसे इंटर्वी में काया था कि 36 सीट आ सकती है कैसे देख रहे हैं इस वक्त माहूल को देखिए जहां तक लोगों का चकीत वाला जो आप कह रहे है न उनका प्रॉब्लम है कि मीजे 10 साल हो गए अभी वह मानने को द्यार न जनता ने मोधी नाम के किजी व्यक्तिय को प्रधान मिंत्री बनाए तो ऐसे एक जमात है जो देश के मेंडेर को स्विकार करने को तैयार नहीं है जी अब हकीकत है भई कि देश की जनता हमको समर्थन दे रही है आपने हिसाब लगाया तक नहीं होगा नहीं होगा तो याप अब जनता जनादन का विश्वास बन रहा है कि देश में एक स्तीर मजबुत सरकार है बंगाल में भी उसका परणाव अच्छे मिले और टीमसी के सासन में महलाओं पर जो अत्याचार हो रहे हैं संदेश खाली की जो घटना है पुरे देश को हिला दिया है इसलिए और उसक लिएखिज अपना गुसा निकालेंगें तो घुसा नीकलना आपने देखा कोनों के नोट के डेर क्या कभी आपके TV वालों इतने सारे नोटों के डेर कभी पकड़ियो घठा पी पिछले सालों में आप लगान्तार 15 करोर के ठीनus करोर के देश ञबुद में दो-सम गरोड क चुका है तो इस बार जीत और बड़ी होगी बिल्कुल कर रहे हैं उदिशा को कैसे देखते हैं उदिशा में आपने जो है बीजेटी का साथ छोड़ा भारती जनता पार्टी वहां अलग रही है बीजेडी ने मुद्दो के अधार पर केंदर में हमारा समर्थन के अधार पर और ऐसे बहुत से दल हैं जो मुद्दो के अधार पर हमें समर्थन देते रहे हैं तो बीजेडी का हमारा नाता वोरा राज्य के अंदर हम बिल्कुल उडिशा की पुरी अश्मिता करतम हो रही भाई उडिशा की अश्मिता संकट में है उडिशा लेंग्वेज वो खत्रे म आ रही है और मैंने मानता को उडिशा के लोग अब यह लंबे अर्शे तक इसको सहन कर सके है इतने संसाधन है जी आज उडिशा देश का रिचेस्टेट मन सकता था जी रिचेस्टेट लेकिन क्या अहलत बना के रखिए तो अब उडिशा की सामान्य मानवी के अंदे कि हमें सेवा का मौका मिलना चाहिए हम उडिशा को कहां से कहां पहुचा के देंगे उडिसा से बात बिहार की भी करते हैं बिहार में आपने फिर नितिश जी के संग वापस जो है आपका गड़बंदन उनके साथ है उस गड़बंदन के साथ लड़ रहे हैं कैसे देखते हैं पिछली बार 49 सीटे थी आपकी 40 में क्या इसको रिपीट कर पाएंगे पहले एक तो हम चुनाव एसेंब्ली का साथ लड़े थे बाद में वो कहीं गए फिर बापीस आए तो हम जो जनता का मेंडेट है उसके अनुसार साथ में है जहां तक जन समर्थन का सवर्थन में बिहार में ही था जो जन समर्थन में देख रहा हूं अन्प्रिसिडर इतनी ग कि बिहार में पहले में एकाथ स्वीट साथ हार जाते थे शायद इस बार एक भी नहीं हारेंगे चालिस में चालिस एक भी नहीं हारेंगे बहुत बड़ा बयान है पुदी जी एकाथ परसनल सवाल आपसे करना चाहूंगा आपने बहुत इलेक्शन देखे हैं आप गुजर चुनाव से आप पर personal attack अक्सर होते जाते हैं कहीं पर कभी बोला जाता है मोदी को गोली मार दो कभी बोला जाता है सर फोड़ दो अभी हाल फिलाल में राहुल गांधी ने भी आप पर कुछ आपको कुछ ऐसे शब्द बोले हैं जो कि personal attack के तौर पर उनको भी देखा जा सकता ये ऐसा मोदी के साथ क्यों होता है मोदी के साथ क्यों हो रहा है इसका जवाब तो मेरे पास नहीं है लेकिन ये सवाल मोदी को क्यों पूछना चाहिए ये सवाल इस देश में चर्चर का होना चाहिए कि सारवजन एक जीवन में आखिर मोदी का गुना क्या है वो पीम बना मदलब आप जो भी घालि देते हैं प्रधान मंत्री को देंगे अब प्रधान मंत्री को इस प्रकार से सवर फोड़ देंगे या अबी मेरी मांख को गालि देना या कभी और मैं हरान हुदी भारत के राष्टपति पर भी किस प्रकार का लिए तक जा रहा हैho मैं हमेजा मानता हूँ जी मद्दाता ही मेरा परिवार है देश ही मेरा परिवार है और मैं सकारत पर जा रहा हूँ लेकिन जो ऐसा कर रहा है उस पर तो मैं आप लोगों पर छोड़ता हूँ थी उनको मैं एड्रेस करना चाहता था मैंने उस देशा में काम किया और उस समय देश के इंदर एक निराश्या का वाता हुँ था सरकार के प्रती नफ्रत कामाता मैं सरकार याने निकम भी मुझे विश्वास भरना था मैं उस पर काम किया मजबुति लाया तो दूसरा कारकर था वो मैंने कुछ परणाम दिखाये लोगों को विश्वास भर दिया हम आगे बढ़ सकते हैं हम दुनिया के अंदर एक कांफुर में परिवर्तित हुबा आकांख्षा में परिवर्तित हुआ जब एस्पिरेशन के अंदर परिवर्तित हुआ अब मुझे देश को तीसरी आर्थिक महाशक्ति बना रहा है लिकिए जब मैं ग्यारा से पांच पर लाया उसी की कंटिनुटी है जी युमें पांच वर्गों कि बने का मावर तीन वाला अच्छा ऐसा नहीं हो सकता तो पहले मनमान सिंक की जमें पर ग्यारा तक से हम जोड लगा करके पांच पर ले आए अब जोड लगा करके तीन पर ले जाएंगे तो हम हर चीज़ते हैं अब जैसे बिजली हमने बिजली पहुंचाने का बड़ा भ गर्व योजना और जीरो बिजली बिल और मैं हर घर पर सोलार सिस्टिम लगें और मैं सिरफ बिजली का बिल जीरो चाहता हूं इतना है मैं तीन चीजे चाहता हूं एक हर परिवार का बिजली का बिल जीरो हो दूसरा अतिरिक्त बिजली जो हो वो बेचे कमाई करें तीसरा जमाना इलेक्ट्रिक वेहिकल का आएगा मुझे आत्मे निर्वर होना है एनर्जी के सेक्टर में और इसलिए मैं चाहूंगा जो इसके पास भी स्कूटी हो मोटर हो जो भी हो उसका चार्जिंग अपने घर में हो जाए और सोलार से हो जाए मतलब आज उसका जो ट्रांसपोर्टिशन का महिने का हजार दो हजार रुप्या खर्चा आता है वो भी जीरो हो जाए ये त्रीवीत बेनिफिट नागरी को और देश को परियावन का मेनिफिट देश को आज पैट्रोली में इंपर्ट करना के जो अर्बो अर्बो डॉलर जा रहे है बार वो बंद हो जाएगा तो मल्टीपल बेनिफिट वाला योजना अब जैसे स्टार्ट अफ हब मैनुफेक्ट्रिन हब बनाना है मुझे इनोवेशन हब बनाना है यहाने मैं एक बिल्कुल नए अरिया पर देश को लिए जाना चाहता हूँ और पड़े कॉंफिडेंस का और वीजन मेरा क्लियर है मुझे कोई दुवीदा नहीं मेरे पास पताया है नेक्स हंडेट इज चार्ज उनके बाद हंडेट इज में मुझे क्या काम करना है अभी से मेरा पास क्लियर है पॉंच साल में क्या करना क्लियर है 2047 में विक्सित भारत बने क्लियर है इसलिए मैं कहता हूँ 24 by 7 फॉर 2047 ये मेरा मिजाज आए इस पर अलग से एक चर्चा करनी पड़ेगी आपको हमारे ग्रूप में साख आज विलास मुझ से सुबह एक सवाल पूछ रहे तो मैंने काप मोदी जी से खुजी पूछना डारेक्ट आपने आपकी पूरी हियात्रा में बहुत सारे कठीनाय का सामना किया है ऐसे हालत में भी आप टफ डिसिजिएन लेते हैं एक कैसा कर पाते हैं देखिए मैं टफ डिसिजिएन पगे नहीं लेता हूँ छिवा सही डिसिजिएन लेता हूँ कोई टक नो सबस Hack अ है किसी को तो टफ लगे एक पाज़ी को ना लग है सब सबता है लेकिन मैं मैं सोचता हूं कर सो होina manifest होता है मुझसे जो कुछ भी है वो को इश्वरिय शक्ति करवा रही है और वो इश्वरी शक्ति ही इश्वरिय प्रेना से मैं करता रहता हूँ ये कोई परमात्मा की देन है परमात्मा नहीं मुझसे कुछ काम लेनता है किया है किसी परपर्च के लिए परमात्मा ने मुझे भेजा है और इसलिए मैं ये जो बाकी तुफान चलना है उससे बहुत परे रहता हूँ लेकिन इस तुफान में शान्त कैसे रहते हैं मुझे साथ परमात्मा ने यही राज दिखाई है कि तुझे कोई बड़ा काम करना है तुम अपने काम में लगे रहो तो परमात्मा का मिर्देश है परमात्मा की इच्छा है परमात्मा की यूजना है और शायद यह उसी का निमीत तो हूँ कुछ है इसी तो जुड़ा सवाल था कि आपको हम लोग देखते हैं हमको आपका शड्यूल मिलता है आप इतना ट्रवल कर रहे हैं दिन में पांच, चार, छे रहली वो भी कोई इस प्रदेश में तो कोई दूर दूसरे प्रदेश में तो इस सब में आप फिट कैसे रहते हैं कौन सी ऐसी शक्ती है जो आपको ये दृड़ संकल्ब दे रही है आगे बढ़ने का पहली बाद तो मैंने कहां ना कि ये मैं नहीं कर रहा हूँ जी ये इश्वर ने तय किया हुआ है इस वर ने मुझे शायद इसी काम के लिए बेजा है क्योंकि मैं जिस परिवार में पहला हुआ हूँ जी मेरी माने कुछ पड़ी लिखी नहीं थी इस स्कूल नहीं देखा था मेरा कुछ प्लिट के बैक्राउंड नहीं है और इतने बड़ा देश इतना कामी इश्वर नहीं करेगा तो कौन करेगा जाए और मेरे देश्वर है एक जिसको हम देख नहीं पाते हैं और दूसरे वो जो जनता-जनादन है जनता-जनादन को भी इस्वर का ही रूप मानता हूँ और दूसरा परमात्मा के पर दिमिरी अपार्स रधा है शायth परमातमाने मुझे इस काम के लिए भेजा है जनता जनार अरदन ने आश्रवात दिया है शक्ति जे जहां कर मैं काम क्यों कर पाता है में मेरे लिए जीता नहीं हूँ न मेरे लिए जन्मा हूँ तो मेरे म quería हमेशा रहता है कि मुझे जीतना समय मिला है इसका पल-पल मैं देश के कामा हूँ जहां तक मैं दोरता हूँ मैं रहा है लोक तंत्र है एक बहुत बड़ा उत्सव है फेस्टिवल है जी इस जनता जनादन के दर्शन करने का उसर है हमें मुका लेना चाहिए जंच जनादन के दर्षन करना चाहिए लोगतंतर का इत उत्स है जिसमेड होना चाहिए जितना ज्यदा तो मैं इसको एक वैसे हम घर में कोई पुजा करते हैं कैसे इनवाल होते हैं मेरे लिए पुजा का समय है मैरे 140 करोड देवता है उनकी मैं पूजा कर रहा हूँ उस भाव से मैं चलता हूँ लगा रहता हूँ उनमे और खब जाता हूँ और ठकता नहीं हूँ भगवान को देखे आता हूँ मोदी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने अपने समय इतना समय निकाला आपके नारे की तरह इस बार हमारा भी एक नारा है अगली बार अगली बार सिर्फ न्यूज 18 पर आठ बार बहुत बहुत धन्यवाद आपने अमनों को समय दिया चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सग्रानमादे नावसकार सग्रानमाश्ट लेजिए झाल